आइए दोस्तों, स्वागत है V K S news में। आज तेरह नवंबर दो हज़ार बीस शुक्रवार का दिन हो चुका है, तो बात करेंगे छत्तीसगढ़ की आज की दिन भर की सभी ताज़ा खबरों, ताज़ा अपडेट के बारे में। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहना दोस्तों, ताकि कोई भी ताज़ा खबर छूटने न पाए। तो इस वक्त एक बड़ी खबर निकल कर आ रही है, पंद्रह दिसंबर तक जमा किया जाएगा दसवीं व बारहवीं बोर्ड परीक्षा के लिए फॉर्म, इसके बाद देनी होगी लेट फीस। आगे जानेंगे पूरी जानकारी। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए सभी खबरों को फटाफट देखते हैं। तो आज की पहली बड़ी खबर है, फर्जी जाति प्रमाण पत्र वाले शासकीय सेवक होंगे बर्खास्त, सी एम भूपेश के निर्देश पर कार्रवाई शुरू। रायपुर, छत्तीसगढ़ शासन में फर्जी जाति प्रमाण पत्र के आधार पर कार्यरत शासकीय सेवकों को सेवा से बर्खास्त किया जाएगा। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने ऐसे फर्जी, गलत जाति प्रमाण पत्र धारी शासकीय सेवकों को, जिन्हें न्यायालय से स्थगन आदेश प्राप्त नहीं है, उन्हें सेवा से तत्काल बर्खास्त करने के निर्देश दिए हैं। साथ ही कहा है कि स्थगन आदेश प्राप्त संपूर्ण प्रकरणों में महाधिवक्ता छत्तीसगढ़ के माध्यम से शीघ्र सुनवाई करने हेतु उच्च न्यायालय से अनुरोध किया जाएगा। जिन सेवकों के जाति प्रमाण पत्र गलत पाए गए हैं, उन्हें तत्काल महत्वपूर्ण पदों से अलग किया जाएगा। ऐसे सभी प्रकरणों की सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा विभागवार नियमित समीक्षा की जाए। सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा प्राप्त जानकारी के अनुसार उच्च स्तरीय प्रमाणीकरण छानबीन समिति रायपुर को वर्ष दो हज़ार से लेकर दो हज़ार बीस तक फर्जी, गलत जाति प्रमाण पत्र के कुल सात सौ अट्ठावन प्रकरण प्राप्त हुए थे, जिनमें से छह सौ उनसठ प्रकरणों का जांच उपरांत निराकरण किया गया है। शेष दो सौ सड़सठ प्रकरणों में जाति प्रमाण पत्र फर्जी पाए गए हैं, जिसे संबंधित विभागों को कार्रवाई के लिए भेजा गया है। इसी के साथ अगली बड़ी खबर है स्वास्थ्य सुविधाओं का विस्तार। छत्तीसगढ़ को मिली संजीवनी की आखिरी खेप, प्रदेश भर में अब एक सौ आठ सेवा की तीन सौ एम्बुलेंस। छत्तीसगढ़ की आपातकालीन स्वास्थ्य सेवाओं को संजीवनी एक्सप्रेस नाम से संचालित एक सौ आठ एम्बुलेंस की आखिरी खेप मिल गई। बीस एम्बुलेंस की इस खेप को जिलों में भेज दिया गया है। स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री टी एस सिंहदेव ने गुरुवार दोपहर सिविल लाइन स्थित अपने निवास से हरी झंडी दिखाकर इन्हें रवाना किया। इनको मिलाकर प्रदेश भर में इस आपातकालीन एम्बुलेंस सेवा के वाहनों की संख्या तीन सौ हो गई है। संवाददाताओं से बात करते हुए स्वास्थ्य मंत्री टी एस सिंहदेव ने कहा, एक सौ आठ एम्बुलेंस की सभी गाड़ियां रवाना कर दी गई हैं। उन्होंने बताया, अब एक सौ दो एम्बुलेंस सेवा के गाड़ियों के लिए निविदा प्रक्रिया चल रही है। हम लोग उम्मीद करेंगे कि नए वर्ष में छत्तीसगढ़ के नागरिकों को एक सौ दो एम्बुलेंस की भी सुविधा मिल जाए। अगली बड़ी खबर है दोस्तों, शहादत को नमन, सी एम ने शहीदों के परिजनों को दी दिवाली की शुभकामनाएं, कहा खुद को अकेला न समझें, सरकार आपके साथ है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने दीपावली पर राज्य पुलिस के शहीद जवानों के परिजनों को शुभकामना संदेश भेजा है। गृहमंत्री ताम्रध्वज साहू ने गुरुवार को खुद दुर्ग में शहीद अमित नायक के घर पहुंचकर मुख्यमंत्री का संदेश पहुंचाया। दुर्ग रेंज के पुलिस महानिरीक्षक विवेकानंद सिन्हा और अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक रोहित झा भी उनके साथ थे। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने शहीद जवानों के परिजनों को शुभकामना भेजी है। मुख्यमंत्री के शुभकामना संदेश को पुलिस महानिदेशक और संबंधित जिलों के पुलिस अधीक्षकों के माध्यम से शहीदों के परिजनों को भेंट किया जा रहा है।
अपने संदेश में मुख्यमंत्री ने शहीदों की शहादत को नमन करते हुए कहा है कि राज्य बनने के बाद अब तक छत्तीसगढ़ पुलिस के पाँच सौ सत्रह वीर जवानों ने अदम्य साहस का परिचय देते हुए अपने प्राण न्यौछावर कर राज्य और देश के लिए बलिदान दिया है। साथ ही अगला अपडेट दोस्तों, पंद्रह दिसंबर तक जमा किया जाएगा दसवीं बारहवीं बोर्ड परीक्षा के लिए फॉर्म, इसके बाद देनी होगी लेट फीस। रायपुर छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल ने दसवीं बारहवीं बोर्ड परीक्षा के फॉर्म के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। जारी नोटिफिकेशन के अनुसार रेगुलर और प्राइवेट छात्र पंद्रह दिसंबर तक सामान्य शुल्क के साथ फॉर्म जमा कर सकेंगे। वहीं विलंब शुल्क के साथ इकतीस दिसंबर तक फॉर्म भरे जा सकेंगे। जारी निर्देश में लिखा गया है कि शैक्षणिक स्तर दो हज़ार बीस दो हज़ार इक्कीस हेतु high school, higher secondary, higher secondary व्यावसायिक की मुख्य परीक्षा, नियमित स्वाध्याय अवसर परीक्षा के छात्रा छात्रों हेतु परीक्षा आवेदन पत्र सामान्य शुल्क के साथ जमा करने की अंतिम दिनांक पंद्रह दिसंबर दो हज़ार बीस निर्धारित की जाती है। स्वाध्याय एवं अवसर परीक्षा हेतु विलंब शुल्क के साथ दिनांक इकतीस दिसंबर दो हज़ार बीस तक आवेदन पत्र प्राप्त किए जा सकेंगे। आवेदन पत्र मंडल की website W W W dot C G B S E dot N I C dot I N पर ऑनलाइन जमा किए जा सकेंगे। शुल्क गत वर्षानुसार ही निर्धारित है। समस्त छात्र छात्राएं निर्धारित समय सीमा में मुख्य परीक्षा दो हज़ार बीस दो हज़ार इक्कीस के लिए आवेदन करें। किसी भी परिस्थिति में निर्धारित तिथि में वृद्धि नहीं की जाएगी। इसी के साथ आगे खबर है, कोरोना देश में कोविशील्ड वैक्सीन के चार करोड़ डोज तैयार, तीसरे फेज के ट्रायल के लिए सोलह सौ लोगों का एनरोलमेंट। देश में कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच अच्छी खबर है। Serum Institute of India S I I ने गुरुवार को बताया कि ऑक्सफोर्ड और एस्ट्राजेनेका की कोरोना वैक्सीन कोविशील्ड के चार करोड़ डोज तैयार कर लिए गए हैं। तीसरे और फाइनल फेज ट्रायल के लिए सोलह सौ लोगों का रजिस्ट्रेशन भी हो गया है। वहीं कोविड सुरक्षा मिशन के तहत भारतीय वैक्सीन के विकास के लिए वित्त मंत्री ने नौ सौ करोड़ रुपए का ऐलान किया है। Indian Council of Medical Research I C M R की निगरानी में कोविशील्ड का ट्रायल हो रहा है। एस I I ने अमेरिकी कंपनी नोवावैक्स से भी कोवावैक्स वैक्सीन के लिए टाई अप किया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक नोवावैक्स ने एस I I के साथ दो हज़ार इक्कीस में सौ करोड़ डोज सप्लाई करने का करार किया है। नेक्स्ट अपडेट है फ्रेंड्स, मास्क के लिए माइक आइडिया। रायपुर के बाजार में बगैर मास्क है कौन, वॉच टावर से देख लेती है गो टीम, अनाउंस करके तुरंत टोकती भी है। रायपुर का बाजार पूरी तरह से दिवाली के रंग में रंगा नजर आ रहा है। फुटपाथ पर लगने वाले बाजार सज चुके हैं कि दिए, मूर्तियां, धान की बालियां बिक रही हैं। लोगों में इस बार छोटे दुकानदारों से खरीदारी करने की सोच विकसित हुई है। पी एम मोदी की अपील का असर लोगों में दिख रहा है। शहर में भीड़ बढ़ेगी, इसलिए प्रशासन ने भी कुछ तैयारियां कर रखी हैं। अलग अलग चौराहों पर वॉच टावर तैयार कर दिए गए हैं। इनमें बैठकर एन जी ओ के लोग लोगों से मास्क लगाने की अपील कर रहे हैं। कलेक्टर एस भारती दासन के निर्देश के बाद अब नगर निगम और रायपुर स्मार्ट सिटी लिमिटेड ने टावर तैयार कर दिए हैं। इन टावर में बैठे समाजसेवी संस्थाओं के लोग यह देख रहे हैं कि किसने मास्क नहीं लगाया, माइक से मास्क लगाने को कह रहे हैं।